महाराष्ट्र में गठबंधन सरकार में मतभेद अब खुलकर सामने आने लगे हैं। Congress नेता और राजस्व मंत्री balasaheb thorat ने कहा है कि गठबंधन में हमें जो स्थान मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया है। Congress की इस नाराजगी का जवाब शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना के जरिए दिया है। शिवसेना ने सामना के लेख में Congress को पुरानी खटिया कहा है। लेख में शिवसेना ने लिखा है कि Congress पार्टी भी अच्छी काम कर रही है, लेकिन समय-समय पर पुरानी खटिया रह रहकर कुरकुर की आवाज करती है। शिवसेना ने लिखा है कि Uddhav thackrey सीएम की कुर्सी के लालची नहीं है, जो कोई भी शर्त मान ले। राज्य के मामले में मुख्यमंत्री का निर्णय ही अंतिम होता है, ऐसा तय होने के बाद कोई और सवाल नहीं रह जाता। और, और इस खबर पर डिटेल के लिए हमारे साथ जी चौबीस तास के एडिटर आशीष जाधव जी जुड़ रहे हैं। आ, सर बहुत बहुत स्वागत है आशीष जी। मेरा आपसे सीधा सवाल ये होगा कि जिस तरह की बयानबाजी हो रही है दोनों तरफ से, Congress की तरफ से भी और शिवसेना की तरफ से भी, ऐसे में क्या ये माना जाए कि महाराष्ट्र में गठबंधन की सरकार खतरे में है?
मृत्युंजय, एक तो एक तरफ कोविड का संकट बहुत गहरा है। महाराष्ट्र का जलगांव जिला है जिसका मॉर्टेलिटी रेट, मृत्यु दर, ये देश में सबसे ज़्यादा है। दूसरी तरफ जो एक्स सीएम और अभी के विरोधी पक्ष नेता है देवेंद्र फडणवीस, इन्होंने आरोप किया है सरकार के ऊपर कि मुंबई में जो डेथ कैपिटल ऑफ कोरोना जिसको कहा जा रहा है, मुंबई में नौ सौ, साढ़े नौ सौ डेथ्स या मृत्यु छुपाए जा रहे हैं। इस खबर से ध्यान हटाने के लिए तो ये दोनों में ये झगड़ा चल रहा है, जो वर्चुअल इन फाइटिंग जिसको हम बोल सकते हैं, ये महाविकास आघाड़ी में चल रही है। दो तीन मसले हैं। एक तो Congress को ऐसा लगता है कि जब भी डिसीजन लेने का समय आता है तब सीएम Uddhav thackrey ये राष्ट्रवादी Congress या शरद पवार के पे ज़्यादा फोकस करते हैं या उनके तरफ उनका झुकाव है, वैसे डिसीजन हो रहे हैं। शरद पवार जी और Uddhav thackrey आपस में बहुत बार मिल लेते हैं, जिसकी खबर Congress को नहीं लगती है। ये भी एक मसला है। दूसरा ये है कि अभी राज्यपाल नियुक्त जो 12 जगह एमएलसीज की हैं तो विधान परिषद की, उसमें जो कोटा Congress को तय हुआ है वो उनको पता चला है कि तीन ही जगह उनको मिल रही है। उनका कहना है कि हमें 5 सीट चाहिए। अब अगर 5 सीट चाहिए तो कुछ ना कुछ ऐसा कारण लेके सीएम से बात करे कि जिसपे ऑन पेपर ऑन टेबल बातें हो सके। अभी हो क्या रहा है, कोविड की वजह से या ट्रांसमिशन की वजह से सीएम किसी से प्रत्यक्ष रूप में मिल नहीं रहे हैं, मिल भी रहे हैं तो वो सिर्फ शरद पवार को मिल रहे हैं। और यही Congress की मुख्य अड़चन अभी इस समय दिख रही है कि उनको डायरेक्ट टॉक्स विद सीएम चाहिए और उसके लिए ये एक बहाना है कि हमारे साथ बात कीजिए, हमारे जो मुद्दे हैं उसके ऊपर आप बात कीजिए, क्योंकि Congress में एक तबका ऐसा भी है, कल जाके राजस्थान में कुछ गड़बड़ हो जाती है, वहां पे अशोक गहलोत सरकार गिर जाती है, तो फिर महाराष्ट्र में भी हम विपक्ष में जाएं, हम क्यों सरकार में रहें, ऐसा कुछ Congress में चल रहा है। इसी कारण Congress एक सिर्फ कारण ढूंढ रही है कि किसी भी कारण महाविकास आघाड़ी में सीएम से यानी Uddhav Thackrey से बात हो सके, उनके जो मसले हैं उसके ऊपर बात हो सके, क्योंकि सरकार में Congress भी है और Congress के कारण ही ये सरकार है, ऐसा Congress को लग रहा है, क्योंकि नंबर्स विदाउट Congress इकट्ठा नहीं होते हैं। इसलिए Congress को जो चाहिए उसके लिए आर्म पुलिंग जिसको हम बोलते हैं वो अभी Congress कर रही है। सेना को ये पता है, इसलिए फिर सेना ने क्या किया है, शिवसेना ने, कि शिवसेना के खासदार भी है संजय राउत और सामना के एग्जीक्यूटिव एडिटर भी है, उन्होंने अग्रलेख लिखा है, एडिटोरियल लिखा है, जिसमें उन्होंने Congress को खटिया बताई है, ऐसी खटिया जो अभी टूटने पे आई है। Congress में कुछ उनके जो बड़े नेता हैं उसमें एक्स सीएम अशोक चव्हाण है, दूसरे 25 साल से जो एमएलए है वो balasaheb thorat है, ये दोनों को लेके उसमें थोड़े शेरेबाजी हुई है और ये Congress को बहुत लगा है। अभी भी इतना ये मसला दूर तक नहीं खींचा गया है कि कुछ हो, लेकिन आर्म पुलिंग जिसको कहते हैं कि आप टेबल पे आइए, पेपर पे बात कीजिए और आगे चलेंगे, तो ये मसला अभी दिख रहा है, उतना पेचीदा नहीं है, इसमें से मार्ग निकलेगा। और दूसरी बात ये भी है ना कि जितना हम इनफाइटिंग आपस में करेंगे उतना विपक्ष के तरफ मीडिया का ध्यान नहीं जाएगा, कोविड के तरफ ध्यान नहीं जाएगा।
हाँ आशीष जी, हाँ। जी
इसकी भी एक सोची समझी राजनीति ये है।
बिल्कुल, हाँ आशीष जी, एक छोटा सवाल सर मेरा आपसे और होगा कि ये बात जो आपने कही बिल्कुल ठीक है कि Congress Congress ये भी सोच रही होगी कि अगर मान लीजिए राजस्थान में सरकार गिर जाती है तो फिर Congress के लिए बहुत ज़्यादा गुंजाइश है नहीं, राहुल गांधी इससे पहले बयान दे चुके हैं। लेकिन चूंकि शिवसेना और एनसीपी ने एक बहुत ही सोची समझी रणनीति के तहत ये गठबंधन किया था, तो ऐसे में शिवसेना फिर दो दो हाथ करने को क्यों तैयार है? इस तरह के लेख क्यों लिखे जा रहे हैं? क्या शिवसेना भी कोई समझौते को तैयार नहीं है? और अगर हाँ तो फिर ये साढ़े चार साल का के जो आसपास का वक्त बचा है अभी, वो लंबा वक्त कैसे गुजरेगा?
एक बात तो यह है कि इंडियन एक्सप्रेस में कल परसों में अशोक चव्हाण जी ने एक इंटरव्यू किया है जिसमें उन्होंने ये सब बातें कही हैं कि हमारी नाराजगी कौन से मुद्दों पे है। उसको काउंटर करने के लिए आज संजय राउत जी ने बीइंग एग्जीक्यूटिव एडिटर सामना में एडिटोरियल लिखा है काउंटर करने के लिए। लेकिन इसके आगे सब चीजें हैं, वो ये चीजें हैं कि जब भी कोई ठोस निर्णय लेने की बात महाविकास आघाड़ी में आती है तो Congress के ऊपर अन्याय होता है, ऐसा Congress के खेमे में आ, सोचा जा रहा है कि जब भी जब भी कभी आता है किसी को चुनना या किसी को ज्यादा सीट देना या किसी को एमएलसी के लिए रिकमेंड करना, तब जाके Congress के कोटे में से एक जगह कम हो जाती है। और अभी जो राज्यपाल नियुक्त 12 जगह की बात चल रही है उसमें Congress को 5 सीटों का आ, कोटा चाहिए, जिसको एनसीपी और शिवसेना तीन कोटा, तीन सीट्स का कोटा देने को तैयार है। तो Congress ये मानने को कतई तैयार नहीं है। इसके पहले भी Congress को ऐसा लग रहा है कि जब जब ये बात आती है तब Congress को उतना झुकाव दिखता नहीं है सीएम का जितना शरद पवार और राष्ट्रवादी के बारे में है। तो कहीं ना कहीं Congress ये मान के चल रही है अगर राजस्थान में कुछ हो जाता है तो महाराष्ट्र में हम तीन नंबर की पार्टी लेके सरकार में क्यों रहे, जिसमें हमें डिसीजन मेकिंग की कोई भी पावर हमें नहीं है या हमारा कोई ऐसा डिसीजन हो नहीं रहा है जिसको हमने मैनिफेस्टो में 2014 में लाया था। तो Congress महाराष्ट्र में न्याय स्कीम जो है, राहुल गांधी का ड्रीम प्रोजेक्ट, उसको ये कोविड के समय लागू करने की इच्छा रख रही है। आगे जाके कल या परसों में सीएम Uddhav Thackrey के साथ Congress के नेताओं की जब बातचीत होगी तो उसमें यह भी मुद्दा आएगा कि जो न्याय योजना है उसका एक लघु रूपांतर या लघु स्वरूप ये महाराष्ट्र में दिखे, क्योंकि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने न्याय योजना ये लागू की है कोविड के समय में, साढ़े सात हजार रुपए पर मंथ ये लोगों को दिया है, जो जरूरतमंद लोग हैं उनको दिया है। वैसी स्कीम महाविकास आघाड़ी ने महाराष्ट्र में शुरू करना या करना चाहिए, इसके लिए Congress आग्रही दिख रही है। ये भी एक बड़ा मसला आगे जाके आने वाला है।
ओके, चलिए, बहुत शुक्रिया आशीष जी आपका। महाराष्ट्र की राजनीति को इस वक्त क्या चल रहा है ये डिटेल में हमारे दर्शकों को समझाने के लिए।